मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे कुछ महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्नोत्तर जो हमारी राज्य सेवा मुख्य परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, क्रम से जानते हैं। तो पहला प्रश्न लिया, शुष्क कृषि क्या है और भारत में खाद्य आपूर्ति के विस्तार में उसके महत्व की विवेचना कीजिए। तो आंसर में रहेगा कि जिन क्षेत्रों में सिंचाई की सुविधा विकसित नहीं है तथा वहाँ की खेती पूर्ण रूपेण या आंशिक तौर पर वर्षा पर निर्भर है, उसे शुष्क कृषि कहा जाता है। भारत में 142 मिलियन हेक्टेयर शुद्ध बोए गए क्षेत्रफल में बानवे दशमलव छः मिलियन हेक्टेयर अर्थात पैंसठ दशमलव दो प्रतिशत क्षेत्रफल वर्षा पर निर्भर है। इन क्षेत्रों में जो फसलें उगाई जाती हैं उनका प्रतिरूप पूर्ण रूपेण वर्षा पर निर्भर है। इन क्षेत्रों में मुख्य रूप से धान, ज्वार, बाजरा, दालों एवं तिलहनों की खेती की जाती है। फसलों की पैदावार तथा कुल उपज वर्षा की मात्रा पर निर्भर करती है। विगत तीस वर्षों में कृषि उत्पादन के क्षेत्र में भारत को मिली सफलता सिंचित बोए गए क्षेत्र तक सीमित रही है। देश में बढ़ती जनसंख्या को खाद्यान्न आपूर्ति किए जाने के लिए अब यह आवश्यक माना जा रहा है कि शुष्क कृषि के विकास पर ध्यान दिया जाए। शुद्ध बोए गए क्षेत्रफल का दो तो दो तिहाई क्षेत्रफल चूंकि वर्षाधीन एवं शुष्क कृषि वाला है, इसलिए इस क्षेत्र में उत्पादकता बढ़ाने बढ़ाने से खाद्यान्न उत्पादन में व्यापक तौर पर वृद्धि हो सकती है। अगला प्रश्न है, सूखाग्रस्त क्षेत्र को परिभाषित करें और भारत के प्रमुख सूखाग्रस्त क्षेत्रों को बताते हुए इसके कारण और बचाने के उपायों की समीक्षा करें। तो सूखे में मौसम और जलवायु के अनेक घटक हैं, जैसे कि वर्षा, तापमान, बाष्पन, बाष्पोत्सर्जन, मृदा नमी, जल संतुलन तथा वायुमंडलीय परिसंचरण आदि शामिल होने से सूखे की कोई सर्वमान्य परिभाषा नहीं दी जा सकती। डॉक्टर एस एस ओझा के शब्दों में, डॉक्टर एस एस ओझा के शब्दों में वर्षा की मात्रा 750 मिलीमीटर वार्षिक या इससे कम हो तो स्थानीय सूखाग्रस्त क्षेत्र कहा जाता है। भारत में सूखाग्रस्त क्षेत्रों का विस्तार दो वर्गों के अंतर्गत बृहद व लघु देखे जा सकते हैं। बृहद स्तर के लिए अंतर्गत भारत का वह मरुस्थलीय व अर्ध मरुस्थलीय क्षेत्र आता है जो जीरो दशमलव पाँच नौ मिलियन वर्ग मिलीमीटर मिलीमीटर क्षेत्र में तथा वृष्टि छाया प्रदेश के रूप में पश्चिमी घाट में मिलीलीटर ही दोस्तों जीरो दशमलव तीन चार मिलीलीटर वर्ग 200 किलोमीटर की लंबी चौड़ी पट्टी में फैला हुआ है। इसी तरह छोटे क्षेत्रों में भी सूखा क्षेत्र कुल जीरो दशमलव एक मिलियन वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत तमिलनाडु, कोयम्बटूर क्षेत्र, ओडिशा व कालाहांडी जिला, वैगई नदी का तिरुनेलवेली जिला, गुजरात व सौराष्ट्र एवं कच्छ क्षेत्र, पश्चिमी बंगाल का पुरुलिया जिला तथा तीन हजार नब्बे का मिर्जापुर पठार आता है। इस प्रकार देश में कुल सूखाग्रस्त क्षेत्र एक दशमलव जीरो तीन मिलियन वर्ग किलोमीटर है, जो भारत का कम से कम बीस प्रतिशत है। भारत में सूखा आने के कारण इस प्रकार हैं। पहला, भारतीय मानसूनी हवाओं के संदर्भ में बंगाल की खाड़ी, अरब सागर की मानसूनी हवाओं का वह विशिष्ट जटिल तंत्र जिसके कुछ क्षेत्र वर्षा की अपर्याप्त मात्रा को ही ग्रहण कर पाते हैं। दूसरा है, भारत में पर्वतों की कुछ ऐसी दिशाएं हैं कि उनके समानांतर बने रहने से मानसूनी हवाएं बिना अवरोध के वहां से गुजर आती हैं और वह क्षेत्र सूखा रह जाता है। राजस्थान में सूखे का कारण यही माना जाता है। तीसरा है, वर्षा की मात्रा में स्थानीय भौगोलिक कारणों में विभिन्नता होना। चौथा है, अनियमित चक्रवातों की उपस्थिति। तो सूखे के प्रभाव को कम करने के लिए निम्न बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। सूखा प्रबंध, सूखा नियोजन, सूखा पूर्व चेतावनी और निगरानी, जिससे भारत के मौसम विज्ञान विभाग विशेष भूमिका निभा सकें, सूखा राहत कर और सरकारी सहायता। अगला प्रश्न है, हिमालय पर्वत के निर्माण की प्रक्रिया प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के अनुसार बताइए। हिमालय पर्वत नवीन बलित पर्वत है। हिमालय पर्वत नवीन बलित पर्वत है और विद्वानों का मत है कि आज से लगभग सात करोड़ वर्ष पहले मध्यजीवी पुराकल्प में वर्तमान हिमालय के स्थान पर एक विशाल भू अभिनति थी, जिसे टेथिस सागर के नाम से पुकारते हैं। इस सागर के उत्तर में अंगारलैंड तथा दक्षिण में गोंडवाना लैंड नामक स्थलीय भाग थे। मध्यजीवी पुराकल्प के अंत में कुछ भूगर्भीय भूगर्भीय हलचलों के कारण दोनों स्थल एक दूसरे के निकट आए और टेथिस सागर में निक्षेपित तलछट और संपीड़न होने लगे। इस संपीड़न के कारण यह तलछट बलित होकर ऊपर की ओर उठने लगा और वर्तमान हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ। हिमालय पर्वत के निर्माण के संबंध में प्लेट विवर्तनिकी के सिद्धांत को अब अधिक मान्यता प्राप्त है। इस सिद्धांत के अनुसार पर्वत निर्माणकारी घटनाएं प्लेटों की गति से संबद्ध रही हैं। संपूर्ण भूपर्पटी को छह महान प्लेटों में बांटा गया है। प्रशांतीय प्लेट, यूरेशियाई, अमेरिकी, भारतीय, अफ्रीकी तथा अंटार्कटिका प्लेट। प्लेटों प्लेटों के आपसी टकराव के कारण उनमें तथा ऊपरी महाद्वीप चट्टानों में प्रतिबलों का एकत्रण होता है, जिससे वलय, भ्रंशन तथा आग्नेय क्रियाएं होती हैं। हिमालय पर्वत श्रृंखलाओं का निर्माण उस समय हुआ जब भारतीय प्लेट उत्तर की ओर खिसकी तथा उसकी यूरेशियाई प्लेट के साथ टकराव हुआ। हिमालय का उत्थान तीन प्रमुख अवस्थाओं में हुआ है। प्रथम अवस्था में केंद्रीय हिमालयी अंश का भाग ऊपर की ओर उठा, उस उसका इसका निर्माण अल्प नूतन युग में हुआ। दूसरी अवस्था में मध्य नूतन युग में आज से लगभग तीन करोड़ वर्ष पूर्व हुआ। तीसरी अवस्था उत्तर अभिनूतन काल में शिवालिक की पहाड़ियों में वलय हुआ और भूवैज्ञानिकों का विचार है कि उत्थान तथा वलय का यह क्रम अभी तक जारी है। अगला प्रश्न है, भारतीय नगरों में मलिन बस्तियों तथा आवासीय समस्याओं की विवेचना कीजिए। तो नगरीय मलिन बस्तियां वे क्षेत्र होती हैं जहां झुग्गी झोपड़ियों, कच्ची पगडंडियों, जल, विद्युत तथा सीवरेज की समस्याएं होती हैं। फलस्वरूप विभिन्न सामाजिक कुरीतियां एवं समस्याएं होती हैं। मलिन बस्तियों का विकास भारतीय नगरों के चौक के आसपास, रेल लाइन के किनारे तथा नदियों के किनारे होता है। यहाँ नागरिक सुविधाओं का पूर्ण अभाव होता है। मलिन बस्तियों की सर्वाधिक संख्या मुंबई, दिल्ली, कोलकाता तथा चेन्नई में। एशिया की सबसे बड़ी मलिन बस, बस्ती धारावी मुंबई में स्थित है, जो विभिन्न नगरीय दुर्गुणों का केंद्र है केंद्र था। चौदह सौ इकतालीस में यह दस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैली मैंग्रोव वन थे और उन्नीस सौ इक्यानवे में यहाँ लगभग जनसंख्या आठ लाख से अधिक हो गई, किंतु आज यह श्रमिक विद्यापीठ एक लघु औद्योगिक स्टेट बन गया है। महानगरों में इन बस्तियों के सुधार हेतु निम्न प्रयास किए जा रहे हैं। आवास हेतु ईडब्ल्यूएस भवनों की सुविधा, सड़कों का विकास, जल एवं विद्युत आपूर्ति, सीवरेज की सुविधा, शिक्षा एवं स्वास्थ्य सुविधा और रोजगार के अवसर। अगला प्रश्न है पांचवा, भारत में बाढ़ आने के क्या कारण हैं और भारत के बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों का विवरण दीजिए।
तो भारत में प्रतिवर्ष बाढ़ द्वारा फसल तथा जान माल की भारी हानि होती है। असंख्य छोटे बड़े छोटे बांधों के निर्माण तथा सरकारी प्रयास के बावजूद हम इस प्राकृतिक आपदा से निजात पाने में असफल सिद्ध हुए। भारत में बाढ़ आने के निम्न कारण हैं: भारी वर्षा, चक्रवात, नदी बेसिन में वनों का टकराव, मृदा अपरदन तथा मिट्टी का नदी तल में जमाव, फलस्वरूप जल स्तर पर ऊंचा उठना। जल निकासी के लिए समुचित नहर प्रणाली का अभाव, नदियों का दिशा परिवर्तन तथा बांधों का टूटना आदि। भारत में बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों का विवरण इस प्रकार है। पहला, हिमालयी नदियों के नदी बेसिन। इसके अंतर्गत पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, असम, पश्चिम बंगाल के क्षेत्रों को शामिल किया जाता है। इन क्षेत्रों में कोसी, दामोदर, गंगा एवं उसकी सहायक नदियां बाढ़ के लिए कुख्यात हैं। दूसरा है उत्तर पश्चिमी नदी बेसिन। तो इसके अंतर्गत जम्मू एवं कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, पश्चिम उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश भूभाग शामिल किए जाते हैं। झेलम, सतलज, ब्यास, रावी, चिनाब आदि नदियां यहाँ कहर बरपाती हैं। तीसरा है मध्य भारत एवं प्रायद्वीप नदी बेसिन। तो इसके अंतर्गत मध्य प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र तथा ताप्ती नदियां, ताप्ती, नर्मदा, चंबल, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, पेन्नार आदि नदियां शामिल किया जाता है। अगला छठवां प्रश्न है, ध्रुवीय पवन किसे कहते हैं और इसके बारे में संक्षेप में बताएं। तो ध्रुवीय उच्च वायुदाब कटिबंधों से उपध्रुवीय निम्न वायुदाब कटिबंधों की ओर बहने वाली पवन को ध्रुवीय पवन कहते हैं। इन पवनों की वायु राशि अत्यंत ठंडी और भारी होती है। उत्तरी गोलार्ध में ये पवनें उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर बहती हैं। बहुत कम तापमान वाले क्षेत्र से अपेक्षाकृत अधिक तापमान वाले क्षेत्र की ओर बहने के कारण ये शुष्क होती हैं। तापमान कम होने से इसकी जल वाष्प धारण करने की क्षमता भी कम होती है। उपध्रुवीय निम्न वायुदाब कटिबंध में जब पछुआ पवन ध्रुवीय पवन से टकराती हैं तो पछुआ पवन के ध्रुवीय वाताग्र पर शीतोष्ण कटिबंध में व्यापक दृष्टि और परिवर्तनशील मौसम के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी हैं। इन चक्रवातों की उत्पत्ति में ध्रुवीय पवन का भी योगदान होता है। अगला प्रश्न है, भारत में वर्षा का वितरण असमान क्यों है? तो आंसर में रहेगा कि भारत में मुख्यतः पर्व पर्वतीय वर्षा होती है, अतः पर्वतों के वितरण तथा दिशा ने भारत में वर्षा के वितरण को मुख्यतः प्रभावित किया है। इसके अलावा भूमि का उच्चावच, समुद्र से दूरी तथा वायु प्रवाह की दिशा ने ही आंशिक तौर पर वर्षा के वितरण को प्रभावित किया है।
पर्वतीय वर्षा पर्वतों द्वारा अवरोध उत्पन्न करने के कारण होती है। आर्द्रता युक्त पवनें पर्वतीय ढाल के सहारे ऊपर उठकर ठंडी होती हैं और अपनी नमी को वर्षा के रूप में गिरा देती हैं। यह वर्षा पवनाभिमुख ढालों पर अधिक होती है। पर्वतों के पीछे पहुंचने पर पवनें अपनी अधिकांश आर्द्रता खो चुकी हैं। चूंकि ऐसे स्थान पर वर्षा नगण्य होती है अतः इन्हें वृष्टि छाया प्रदेश कहा जाता है और यही कारण है कि हिमालय के पवनाभिमुख क्षेत्रों में अच्छी वर्षा होती है। दूसरी तरफ पश्चिमी घाट के पवनाभिमुख ढालों पर अच्छी वर्षा होती है तो ऐ होती है, परंतु तमिलनाडु के वृष्टि छाया प्रदेश में सूखे जैसी स्थिति बनी रहती है। राजस्थान में अरावली की दिशा दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर है और यही कारण है कि यह पर्वत दक्षिण पश्चिम मानसूनी हवाओं के लिए अवरोध प्रस्तुत करने में सक्षम नहीं है। फलतः राजस्थान अल्पवृष्टि क्षेत्र है। इसके अलावा समुद्र से दूरी भी वर्षा को प्रभावित करती है और तटीय प्रदेशों में पवनें आर्द्रता युक्त होती हैं, परंतु दूरी के साथ ये अपनी आर्द्रता खो देती हैं। यही कारण है कि मुंबई में दिल्ली की अपेक्षा अधिक वर्षा होती है। उत्तर पूर्वी भारत में मेघालय का पठार पर्वतों से घिरा हुआ है, जहां आर्द्रता युक्त पवनों को बाहर निकालने का मौका नहीं मिल पाता है। दूसरी ओर यहाँ मानसून की अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी शाखा दोनों कार्यरत हैं, अतः यहाँ वर्षा यहाँ वर्ष भर वर्षा होती है। इस प्रकार पर्वतों के वितरण तथा दिशा और धरातल के उच्चावच तथा समुद्र से दूरी ने भारत में बाढ़ के साथ साथ सूखे की स्थिति भी उत्पन्न करने में सहायक भूमिका अदा की है। अगला प्रश्न है, दक्षिण पश्चिमी मानसूनी वर्षा और उत्तर पूर्वी मानसून किसे कहते हैं? तो उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु में उत्तर पश्चिम भारत के काफी गर्म होने से वायुदाब घट जाता है और इस सम, और उस समय दक्षिणी गोलार्ध में ठंड के कारण ज़्यादा वायुदाब होने से पवन उत्तर की ओर चलती है और दक्षिणी गोलार्ध को वाणिज्यिक पवन विषुवत रेखा पार करते ही, जिसको फेरल के नियम के अनुसार दक्षिण पश्चिम हो जाती है और अरब सागर एवं बंगाल की खाड़ी से नमी लेकर भारत में वर्षा कराती है, जिसे दक्षिण पश्चिमी मानसून वर्षा कहते हैं। शीत ऋतु में उत्तरी गोलार्ध में हिमालय के आसपास तापमान बहुत कम होने से वायुदाब अधिक बढ़ जाता है और उस समय दक्षिणी गोलार्ध में तापमान ज़्यादा होने से वायुदाब कम होने से पवन स्थल से सागर की तरफ, जो सागर पर अपेक्षाकृत ज़्यादा तापमान के कारण चलती है, जिसे उत्तर पूर्वी मानसून कहते हैं। भूमध्य सागरीय चक्रवातों से इस पवन को इस पवन को मदद मिलती है। और पूर्वी घाट की स्थिति के कारण बंगाल की खाड़ी की ओर चलने वाली वायु अक्टूबर नवंबर में कोरोमंडल तट पर खूब वर्षा कराती है। तमिलनाडु एवं दक्षिणी आंध्र प्रदेश। यह तट दक्षिणी पश्चिमी मानसून पवनों से वर्षा नहीं पाता है और उत्तर पूर्वी मानसून को लौटता मानसून भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, उत्तरी भारत के पारिस्थितिकी संतुलन को जंगलों की कटाई किस प्रकार नष्ट कर रही है? तो जंगलों की कटाई गई उत्तरी भारत के पारिस्थितिकी संतुलन को खतरा। उत्तरी भारत, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश का कुमाऊं एवं गढ़वाल मंडल, उत्तरी पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम तथा अरुणाचल प्रदेश के क्षेत्र जैव विविधता के लिए विश्वविख्यात हैं। इनमें हिमालय पर्वतमालाओं पर अनेक प्रकार की वनस्पतियां तथा वृक्ष पाए जाते हैं। इन क्षेत्रों में स्वतंत्रता के पूर्व से ही इमारती लकड़ी के लिए सागौन, चीड़, साल आदि पेड़ों की कटाई व्यावसायिक स्तर पर की जाने लगी है। स्वतंत्रता काल में विकास की गति तीव्र होने पर वनों की कटाई में तेजी आई। बड़े पैमाने पर पेड़ों की कटाई इन क्षेत्रों में पारिस्थितिकी असंतुलन उत्पन्न हो गया है और दुर्लभ प्रजाति के अनेक वृक्ष तथा वनस्पतियां लुप्तप्राय हो गई हैं। जंगलों में रहने वाले अनेक दुर्लभ पशु तथा पक्षी या, या तो मार डाले गए हैं या वे इस क्षेत्र को छोड़कर भाग गए। पेड़ों की कटाई से भूक्षरण की समस्या भी दिनों दिन विकराल होती जा रही है। स्थानीय लोग जो अपनी जीविका के लिए वनों पर निर्भर थे, संकटग्रस्त हैं तथा घरेलू एवं जंगली जानवरों के समक्ष प्राकृतिक चारे की समस्या उत्पन्न हो गई है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर भी करें। Thank you.